आज हम बनाएँगे बिल्कुल नए तरीके की मैक्रोनी। इसके लिए एक भगोने में हमने ढाई ग्लास पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें एक छोटी चम्मच तेल डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे और मैक्रोनी को डाल करके हम अच्छे से चार से पाँच मिनट तक बॉयल कर लेंगे। ऊपर से ठंडा पानी डालेंगे। एक पैन में हमने एक चम्मच बटर लिया है, डेढ़ चम्मच हम मैदा लेंगे। मैदा को दो मिनट तक भूनेंगे। इसमें थोड़ी सी मलाई डालेंगे, मलाई को भी मिक्स करेंगे। एक कप दूध डाल करके इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, रेड चिली फ्लेक्स, थोड़े से स्वीट कॉर्न। स्वीट कॉर्न नहीं है तो स्किप कर सकते हैं, दो मिनट तक पकाएँगे। अब यहाँ पर कढ़ाई में तेल गर्म होने के रख दिया है। इसमें जीरा, करी पत्ता, हरी मिर्च और प्याज डालेंगे। साथ में हरी मटर डाल देंगे, गाजर कद्दूकस की हुई डालेंगे, मिक्स करेंगे और अब इसमें डालेंगे पिसे हुए दो टमाटर। टमाटर को भी अच्छे से भुनेंगे। एक हमने मैगी का मैजिक मसाला लिया है, उसको डालेंगे, ये नहीं है तो गरम मसाला डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और हमने जो व्हाइट सॉस बनाया था इसको थोड़ा थोड़ा सा डालेंगे और मिक्स करते जाएँगे, इकट्ठा नहीं डालना है और इसको अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद ये फिर से पहले ऐसा कलर में आ जाएगा। मैक्रोनी डाल करके दो मिनट तक मिक्स करेंगे, हरा धनिया डालेंगे। लीजिए तैयार है हमारी गर्मा गर्म नए अंदाज में बनी हुई मैक्रोनी। वाइट सॉस भी हमने इसे मिलाया है, बिल्कुल नए तरीके की है, तो आप भी इसे ज़रूर बनाएं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करें। Thank you.